Welcome to Priyansi Study Point. Hello दोस्तों, सामान्य ज्ञान की इस वीडियो में आपका स्वागत है, जिसमें हम उन प्रश्नों को शामिल करने वाले हैं जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रश्न। हमारा सबसे पहला प्रश्न है, सिरका किसका वाणिज्यिक नाम है? तो एसिटिक अम्ल का। सिरका जो है एसिटिक अम्ल का वाणिज्यिक नाम है। हमारा अगला प्रश्न है, राकेट की गति पर किसके संरक्षण का सिद्धांत लागू होता है? तो ये रेखीय संवेग के संरक्षण का सिद्धांत राकेट की गति पर लागू होता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, अपमार्जक मिलाने से पानी के पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो पानी का पृष्ठ तनाव अपमार्जक मिलाने पर घट जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, कितने इलेक्ट्रॉन मिलकर एक माइक्रो एम्पियर धारा विद्युत धारा का बनाते हैं? तो ये six point twenty five into ten की घात बारह जो है ये इलेक्ट्रॉन जो है मिलकर माइक्रो एम्पियर धारा विद्युत धारा बनाते हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? तो आइसोप्रीन का बहुलक प्राकृतिक रबर है। हमारा अगला प्रश्न है, बार किसका मात्रक है? तो वायुमंडलीय दाब का मात्रक बार है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, गैलिना किसका अयस्क है? तो सीसा का अयस्क। गैलिना जो है ये सीसा का अयस्क है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, राकेट के उड़ने का सिद्धांत भौतिकी की किस राशि के संरक्षण पर निर्भर करता है? यानी राकेट के उड़ने का सिद्धांत भौतिकी की किस राशि के संरक्षण पर निर्भर करता है? तो रेखीय संवेग के संरक्षण पर जो है ये राकेट के उड़ने का सिद्धांत जो है ये लागू होता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, ग्रहों की गति के संबंध में केपलर का एरियल वेग के नियत रहने का नियम भौतिकी की किस राशि के संरक्षण पर निर्भर करता है? तो कोणीय संवेग के संरक्षण पर निर्भर करता है। हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा यौगिक ऑयल ऑफ विंटर ग्रीन, कौन सा यौगिक ऑयल ऑफ विंटर ग्रीन के नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर है मेथिल सैलिसिलेट। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, सिनेबार किसका प्रमुख अयस्क है? सिनेबार किसका प्रमुख अयस्क है? तो पारे का। सिनेबार पारे का प्रमुख अयस्क है। हमारा अगला प्रश्न है, कीमोथेरेपी क्या होता है? तो रासायनिक पदार्थों के उपयोग से रोग की चिकित्सा ये कीमोथेरेपी होता है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, यदि दूरस्थ वस्तु से आने वाली किरणें रेटिना के आगे फोकसित हो जाती हैं तो दृष्टि में कौन सा दोष होता है? तो निकट दृष्टि दोष ये होता है मायोपिया।
हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया को दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी बार पूछा गया है। किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। होमोसैपियंस किस जीवधारी का वैज्ञानिक नाम है? तो मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमोसैपियंस है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, हाइड्रोपोनिक्स किसे कहते हैं? हाइड्रोपोनिक्स किसे कहते हैं? तो पौधों के मृदा विहीन संवर्धन, जलीय माध्यम में पौधे उगने को इसे हम कहते हैं हाइड्रोपोनिक्स। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी के कारण? विटामिन डी की कमी के कारण। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, ज्योति फ्लक्स का मात्रक है तो ल्यूमेन। ज्योति फ्लक्स का मात्रक है ये ल्यूमेन मात्रक है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, गैस नियतांक का एसआई मात्रक क्या है? गैस नियतांक का एसआई मात्रक क्या है? तो जूल प्रति किलो, जूल प्रति के मोल, ये गैस नियतांक का एसआई मात्रक है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, कार्बोनिक अम्ल का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका नाम है फिनोल। कार्बोनिक अम्ल का रासायनिक नाम फिनोल है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, कार्नेलाइट किसका खनिज है? कार्नेलाइट किसका खनिज है? तो मैग्नीशियम का खनिज कार्नेलाइट है। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, न्यूटन का गति का प्रथम नियम किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? न्यूटन का न्यूटन का गति का प्रथम नियम किस अन्य नाम से भी जाना जाता है? तो इसका अन्य नाम से जो जाना जाता है ये जड़त्व का नियम है, इसी को, इसको न्यूटन का नियम भी कहते हैं। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, बेलाडोना नामक औषधि एट्रोपा बेलाडोना नामक पौधे के किस भाग से प्राप्त होती है? तो जड़ तथा पत्तियों से बेलाडोना नामक औषधि एट्रोपा बेलाडोना प्राप्त की जाती है जड़ तथा पत्तियों से। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, थायमीन कौन सा विटामिन है? थायमीन कौन सा विटामिन है? तो विटामिन बी वन को हम विटामिन विटामिन बी वन का जो नाम है ये थायमीन है। हमारा अगला प्रश्न दोस्तों, कंजक्टिवाइटिस कंजक्टिवाइटिस शरीर के किस अंग का रोग है? कंजक्टिवाइटिस शरीर के किस अंग का रोग है? तो आंख का रोग कंजक्टिवाइटिस है। हमारा अगला प्रश्न दोस्तों, प्यास का केंद्र कहाँ होता है? तो हाइपोथैलेमस में प्यास का केंद्र जो है, मनुष्य को जो अत्यधिक प्यास लगती है ये हाइपोथैलेमस की क्रिया के द्वारा होता है।
हमारा अगला प्रश्न दोस्तों, कच्ची चीनी को रंग विहीन करने हेतु जिस चारकोल का प्रयोग किया जाता है वह है, कच्ची चीनी को रंग विहीन करने हेतु जिस चारकोल का प्रयोग किया जाता है वो है एनिमल चारकोल है, वो है एनिमल चारकोल। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों, अग्निशमन यंत्रों से भरा सोडियम बाइकार्बोनेट घोल किससे क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है? तो ये गंधक के अम्ल से क्रिया करके, ये गंधक के अम्ल से क्रिया करके जो है कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं कुछ इस तरह के प्रश्नों के साथ अगले नेक्स्ट वीडियो में।